जब तक वे काम्याब नहीं हो जब तक हम उन्हें वाक्यों में ना जोड़ दे यह तमाम सब्द फ्रेजेज हैं इनका कोई माईने नहीं जब तक हम इन्हें वाक्यों में न जोड़ दे यह पंद उखिजन आफ के अउसर पर पंदर रण भागा हुआ on the brink of के प्रांगन में, on and off पनियमित रुप से, on the premises of के प्रांगन में, on account of के कारण, तथा on the context of को मद्दे नजर रखते हुए, इस पकार इनकी हिंदी होती है, let's go to passages, with such phrases, जैसे, एक सेमिनार के उसर पर मैं खूल कर बोलूँगा, I shall speak out on the occasion of a seminar, I shall speak out on the occasion of a seminar, किस बात पर बोलूँगा, on corruption, भरस्ता चार पर, on agrarian crisis, agrarian crisis means, किसी संबन्दित, जो संकट आई है, उस पर बोलूँगा, water crisis, जल संकट पर बोलूँगा, and growing radicalism, साथ ही, बढ़ते हुई radicalism, radicalism means, लोगों का उग्र होना किसी सुधार है तो, इस इन बातों पर, मैं speak out करूँगा, यानि खोल कर बोलूँगा, उसके पीछे police है, police have been behind him, while he is on the run, जबकि वह भागा हुआ है, वह अन्यमित रूप से पढ़ता है, he reads on and off, on and off means, अन्यमित रूप से, हमारी परंपराएं और संस्क्रिती बरबादी के कागार पर हैं, our tradition and culture are on the brink of destruction, on the brink of means के कागार पर, हमारी परंपराएं और संस्क्रिती बरबादी के कागार पर हैं, our tradition and culture are on the brink of destruction, the young are losing hold of their culture moorings, हमारे नौजवान संस्क्रिती बंधन पर अपनी पकड धिली कर रहा है, moorings means पकड बंधन, sorry, बंधन, संस्क्रिती बंधन पर अपनी पकड धिली कर रहा है, यह गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, नेक्स्ट, जल की कमी से चिनियों को मरने मत दो, don't let birds die for want of water, keep water pot on the premises of your houses, जल का pot अपने मकान के प्रांगन में रखें ताकि चिनियों को जल मिल सकें, कि दोस्तों प्राथना ईस्वर के प्रतिकी गई अंतर की पकार है, अपने लिए तो बहुत करते हैं वन जीवन के लिए भी इस और से प्राथना की जाएं यह हमारी कामना है। दोस्तों इस पकार से हमने इन फ्रेजिस की जानकारी हासल की यदि वीडियो अच्छा लगता है प्लीज लाइक शेल सब्सक्राइब कॉमेंट तेंक यू